हेलो फ्रेंट स्वागत है आप सभी लोगों का आपके अपनी चैनल क्रिकोलन प्रेडिक्शन में तो दोस्तों आज की वीडियो में हम लोग कवर करने वाले टी एन पील का मुकाबला जो कि खेला जाएगा इन आर के वीएस आई टीटी के बिच में है तो हमेशा की तरह काफी helpful काफी informative वीडियो रहने वाली है देखो क्योंकि यह जो मैचेज है ना टी एन पील के इसको कोई कवर नहीं कर रहा है सारे लोग क्या कवर कर रहे है अभी आपको मालू में दिहंडेड इस्टार्ट हुआ है सारे लोग वहाँ पर वियस थे लेकिन आपको मालू में भाई ल कमर तोड़ दो ठीक है तो वीडियो काफी informative काफी helpful रहने वाली है तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो बताता चलूं बेसिक चीज़े मैच नंबर 23 जो कि आप लोगों को इंडियान सिमेंट कंपनी ग्राउंड पे होता हुआ दिख जाएगा जो कि 24 जुलाई 7 ब पतलब रिजल्ट नहीं है बारिश के वज़ा से फिर यहां पर हारी है ठीक है तो इन लोगों का यह फॉर्म चल रहा है अब इनके तरफ से होगा क्या तो आप लोगों को देखिए आरिस मोकित हरी कनन के साथ के भी अरजून कार्थिक ओपन करते हुए दिख जाएंगे हरी कनन की बाद करते हैं देखो यहां पे अगर एक बावन रनो वाली पारी छोड़ दी जाए तो उतना इन्होंने कोई खासा पर पफोर्मेंस किया नहीं है लेकिन अच्छी बात यह ना कि यह आप लोगों को ओपनिंग के साथ साथ बालिंग देने वाले हैं तो ऐसे में आप के बाद की तीन मैच फ्लॉप का हैं एक मैच में बैटिंग नहीं आई है इस कार्ति की स्वरण की बात करतें तो पिछले मैच में 29 करके आ रहे हैं आप लोग प्लीज स्क्रीन सोट लेते रहना न एस हरीश की बात करते हैं तो बालिंग में कोई विक्ट मिला नहीं है तीन as a better इन्हों नहीं किया continuously balling यह करते है 4 over नहीं करते हैं लेकिन 1-2 over आप लोगों को करके दे सकते हैं आर्सोनी यादो 4 over की proper आप लोगों को balling करने वाले हैं batting करए लिवाले बाइसे नीचे आदें को पिछले match में 17 का score किया balling से कोई wicket मिला नहीं था एल सूर्य परकास की बात करते हैं तो पिछले मैच में महज एक रन कर पाया थे बैटिंग कर हम काफी नीचे है बाकि S.J. अरुन कुमार की बात करते हैं बैटिंग आई नहीं थी भाई इनकी इस लक्ष जैन की बात करते हैं चार ओबर के बालिंग में कोई विकेट नहीं निकाल पायते हैं आर्सिलम ब्रसं तीन ओबर के बालिंग में कोई विकेट नहीं मिलाता उससे पहले इनको ओवर नहीं मिलाता इस्टार्टिंग में तीन और दो विकेट निकाल के आयते हैं ठीक डिटेलिंग है जो कि आल्रेडी मैंने आप लोगों को बताया हुआ है अगर कोई खेलाडी न्यू खेलेगा तो मैं आप लोगों को टेलीग्राम पर अपडेट कर दूँगा वहां पर आप लोग रहना वीडियो की डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा जोएन कर लेना तो धिरे तो इनके तरफ से क्या होगा तुसार रहेजा के साथ आप लोगों को वीपी अमित सत्वीक ओपन कर दिख जाएंगे वैसे बात किया जाए तो दोनों ने मतलब ठीक ठाक परफोमेंस किया हुआ ठीक है पिछले मैच में तो दोनों ने बहतर परफोमेंस किया रहेजा के 89 थ है एस मोहमाद अली इंपॉर्टेंट है क्योंकि कंटिनुसली इन्होंने बैटिंग बॉलिंग दोनों काम किया हुआ है पिछले मैच में तीन विकट निकाल के आ रहे हैं बाकि आरसाई किस और बारा के स्कूर किये तो बॉलिंग से कोई विकट मिला नहीं था उसके बाद करते हैं एक 36 रनों का योगदान है क्योंकि देखो बैटिंग करम काफी नीच है ठीक है बाकि फ्लॉप पार यहीं देखने को मिल रही है बाकि मतिवनन की बात करते हैं तो तीन ओवर के बालिंग में कोई विकट मिला नहीं था एक एक विकट उससे पहले इन्होंने निकाल बाकि उससरा मुला है रहा है रामा लिंगम पन्क करते हैं रहाजा चाहो ओंत इनके बाल में को सकते हो को मिला स्थ के उसप्राइब बाकि भुनेश्वरंं की बात करते हैं तो बालिंग में यकट इन्होंने निकाला है विजय संकर बेंच पे हैं बागी जितने भी खिलाडी बेंच पे हैं यहां पे उनका recent form लिखा हुआ है मैंने squad की detailing है आप चाहो तो यहां से read करना चाहो read कर सकते हो और कोई भी changes होगा तो मैं आप लोगों को after toss telegram पे update कर दूँगा अप देख लेना चलो head to head की बात करते हैं तो देखेगा साथ मैच हुए है एनरके की टीम ने तीन ITT की टीम ने चार मैच को विन किया है टॉप performer खिलाडी head to head में current squad के हसाब से देखते हैं तो पहले देख लेते हैं कुछ current match मतला पिछले साल एक मैच हुआ था एनरके का 124 बनाई थी टीम ने डी टीटी की टीम 128 बनाई थी चेज कर गए थी इस मैच में सोनु यादो के 35 रन थे बॉलिंग से दो विगड़ते हैं अतिस के ज्यादा कुछ थे नहीं 20 रन थे लक्ष जैन के एक विगड़ते हैं तुसार रहे जाके 49 रन थे ठीक है राधा कृष्णन के 34 थे पी भूशवरन के 5 विगड़ते हैं बागी साई किसोर के ए परकास्त का नाम देखने को मिल रहा है लेकिन वहीं बात है जब यह खेल नहीं रहे तो फिर बात ही करना बेकार है अगर देखो ग्राउंड रिकॉर्ड पिछ रिपोर्ट की बात कि जाए तो इंडियान सिमेंट कंपनी ग्राउंड ट्री ट्रूने लवी का यह ग्राउंड रहने वाला भाई यह सब जो नाम है ना बड़ा तीड़ा मेड़ा रहा रहता है टीन पील में टीम्स के नाम ऐसे हैं कि भाई अगर बोला जाए मतलब चार बर आप से बोल दिया जा तीजी में बोलने के लिए तो नहीं बोल पाऊगे तो पिछ रिपोर्ट की बात कि यह त पर फश्ट इनिंग में ज्यादा इंपोर्टेंट है वैसे मेरा मानना है ना दोनों परकार के बॉलर्स इंपोर्टेंट हो सकते हैं पिछले सतर मैचों में देखेगा 33 मैच को फश्ट बैट करने वाली टीम ने 34 मैच को चेजिंग साइड ने एक मुकाबला टाई हुआ है एनरके की टीम साथ मैच इस ग्राउंड पर खेली है आठ माफ कीज़ेगा चार जीती है आई टीटी की टीम सतरा मैच खेली है आठ मैच जीती है रिसेंड मैचे देख लिए आप लोग यहाँ पे लकेगे की टीम 163 बनाती है स्मपी की टीम 120 बना पाती है ग्यारा विकेट स्मपी के बॉलर को साथ विकेट बॉलर को 23 जुलाई के विताउड्रेश कि टीम एक सथमेस जूलाइं मैच बनाती है है चेजिंग साइड मैंच को के लिए हमारी क्या कुछ fantasy team बन के रेडी हो रही है तो देखो दोस्तों बात करते हैं विगट keeper option से उससे पहले उमीद है कि आप वीडियो देख कर आ रहे होगे तभी जो चीज़ें मैं आपको बताऊंगा समझाऊंगा आप अच्छे से रिलेट कर पाऊगा ठीक है देखो थोड़ा सा बैक्ग्राउंड से आवाज आ रही होगी तो प्लीज आप इग्णोर करना थोड़ा एस अतीक वीपी और जी अतीस को लेकर चल रहा हूँ क्योंकि बैटिंग करने के लिए अच्छी ग्राउंड है 186 पलस का यहां पर टोटल मैं एक्सपेक्ट करके चल रहा हूँ ठीक है बाकि उमीद है कि वीडियो देखकर आ रहे होगे मैं यह नहीं कह रहा हूँ कि आप ट से कम और राउंडर सेक्षन से संजय यादो और इस मुहमद अली को लेकर चल रहा हूँ एम हरी करन का विकल ठीक है अगर आप चाहो तो अपने टीम में इनको और जेस्ट करना चाहो कर सकते हो फिर आप लोगों को यहां से कोई एक विकेट कीपर ड्रॉप करना पड़ेगा जी अतेस को लोग ड्रॉप कर रहे हैं लेकिन यह वन डाउन बैटिंग करेंगे बैटिंग के लिए अच्छी ग्राउंड है इस वज़ा से मैं इनको लेकर चल रहा हूँ हो सकता है टॉस के बाद मैं भी अपने टीम में नहीं को ले लूँ तो उसके लिए टेली ग्राम पे यह अच्छे खिलाडी हो सकते हैं अगर आप चाहो तो अपने टीम में यह फर्ष्ट बॉल करें आई टीटी की टीम तो इनको ट्राई करके चल सकते हो क्योंकि इन्होंने एक एक विकेट हर मैच में निकाला हुआ है बागी देखो कैप्टेंसी मैंने संजय यादो संजय य सब्सकार के टीम मन के रेडी हो रही है जहां पर यह दोनों राउंडर मेरे काप्टन वाइस काप्टन है चार विकेट कीपर है एक बैटर है मेरे टीम में और चार बॉलर है और जो भी टॉस के टाइम पर अपडेट वगएरा होगी मैं आप लोगों को यहां पर कर दूंग लो गुडबाय टेक्ट